दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, gadget zone में मैं आपके लिए एक से बढ़कर एक ऑसम gadgets लाता रहता हूं, जिनमें से सुपर हीरो gadgets भी शामिल होते हैं और काफ़ी सारे यूज़फुल gadgets भी होते हैं। वैसे कैप्टन अमेरिका भी हमारे फेवरेट सुपर हीरोज़ में से एक है और उसका सबसे पावरफुल वेपन है उनका पराठा सेकने वाला तवा, यानी कि उनकी शील्ड। उस तवे में वो रोटी पराठे तो सेकते ही हैं और ज़रूरत पड़ने पर वही तवा अपने दुश्मनों के मुँह पर दे मारते हैं। तो आज आप देखेंगे कैप्टन की रियल शील्ड, जिसे आप भी परचेज कर पाएंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे धांसू gadgets आने वाले हैं इस वीडियो में, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस को जल्दी से डाल दीजिए ऑल पर, फिर बैठ जाइए रिलैक्स होकर और मज़ा लीजिए इस अमेजिंग सफ़र का। तो दोस्तों, आज शुरुआत होगी पानी में चलने वाली कार से, जिसका नाम है स्लैश। अब गाइज, ये एक हाइड्रोप्लेन जंप कार है, यानी जहां नॉर्मल आरसी कार्स चलती हैं सिर्फ ग्राउंड पर, स्लैश ग्राउंड पर चलने के अलावा पानी में भी चल सकती है और उसके भी अपने रीजंस हैं। एक रीज़न तो है इसके टायर्स और दूसरी है इसकी स्पीड। दिखने में भले ही ये एक ऑर्डिनरी सी आरसी कार लगे, बट जब आप इसे एक अच्छा खासा रनअप देकर पानी में छोड़ेंगे तो ये डूबेगी नहीं, बल्कि फर्राटे के साथ पानी पर चलते हुए उसे क्रॉस कर जाएगी। बट जैसा कि मैंने कहा गाइस, इसे रनअप देना भी ज़रूरी है, क्योंकि रनअप देने पर ही ये अच्छी खासी स्पीड पकड़ पाएगी और फिर ये पानी को क्रॉस कर पाएगी। अदरवाइज अगर आप इसे कम स्पीड के साथ या फिर डायरेक्टली पानी पर ही छोड़ देंगे तो काफ़ी चांसेस हैं कि ये डूब जाएगी। यानी कि पानी पर चलने के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है इसके लिए, वो है इसकी स्पीड। तो ये एक तरह से एक एम्फीबियन आरसी कार हो जाती है जो ग्राउंड के साथ साथ पानी पर भी बहुत आसानी से चल सकती है। फ्लैश, जैसे फ्लैश की सुपर पावर है बिजली की रफ्तार से दौड़कर हजारों किलोमीटर्स तक दूर चले जाना सिर्फ कुछ ही सेकंड्स में, ठीक उसी तरह से फ्लैश से इंस्पायर्ड होकर बनाई गई है ये सुपर ऑसम बाइसिकल। और कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि इसका नाम भी फ्लैश ही है। ब्लैक एंड वाइट के क्लासी कलर कॉम्बिनेशन में आने वाली ये इलेक्ट्रिक बाइक आपकी स्पीड के साथ साथ आपके कंफर्ट और स्टाइल का भी पूरा ध्यान रखती है। इसमें फ्रंट एंड बैक साइड पर मौजूद होती हैं एलईडी लाइट्स। इसकी मैक्सिमम स्पीड होती है 28 माइल्स पर आवर, यानी लगभग लगभग 45 किलोमीटर्स पर आवर, जो कि हमारी बाइक्स की एवरेज स्पीड से भी ज़्यादा होती है। अब क्योंकि ये एक इलेक्ट्रिक बाइसिकल है तो फ्यूल और पॉल्यूशन की कोई टेंशन ही नहीं है और एक बार फुली चार्ज करने पर ये 50 माइल्स यानी कि लगभग 80 किलोमीटर्स तक लगातार चल सकती है और इलेक्ट्रिसिटी बेस्ड होने के चलते इसमें खर्च भी ना के बराबर ही आता है। इसमें आपको हेडलाइट्स और टेल लाइट्स के अलावा और एक खास चीज़ देखने को मिलेगी जो नॉर्मली दूसरी इलेक्ट्रिक बाइसिकल्स में देखने को नहीं मिलती, और वो है इसके इंडिकेटर्स यानी कि इसके टर्न सिग्नल्स। इसमें आपको एक सिक्योरिटी सिस्टम मिल जाएगा जिसे आप मैनेज कर सकते हैं इसमें मौजूद एक डिजिटल टच स्क्रीन पैनल से, जो कि इसके फ्रेम में मौजूद होता है। ये एंटी थेफ्ट होती है क्योंकि इसमें एक अलार्म इंस्टॉल्ड होता है। साथ ही इसमें आपको जीपीएस ट्रैकर भी देखने को मिल जाएगा। जैसे ही इसे कोई ज़रा सा भी छुएगा इसका अलार्म बज उठेगा और अगर कोई इसे ले भी जाता है तो इसे आप जीपीएस की हेल्प से ट्रैक करके आसानी से इस तक पहुंच सकते हैं और इसकी लोकेशन और बैटरी और बाकी की दूसरी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपको आपके स्मार्टफोन पर ही मिल जाएगी। तो बात हो लुक्स की या फिर स्पीड की या फिर रिलायबिलिटी की, फ्लैश इन सारे एस्पेक्ट्स में एक परफेक्ट इलेक्ट्रिक बाइसिकल हो जाती है। अब आपको मिलवाते हैं एक हैरान कर देने वाले गैजेट से। यह है लिम्बो, और ये छोटा सा पिद्दी सा गैजेट रिकॉर्ड बना चुका है सबसे ज़्यादा देर तक स्पिन करने का। वैसे आपको बचपन में खेली जाने वाले टॉप्स तो याद ही होंगे, जिन्हें हम लट्टू कहते थे या फिर फिरंगी। तो बस है तो ये भी एक टॉप ही, बट इसे आप सिर्फ एक बार स्पिन करके इसके बेस पर छोड़ दीजिए और गिनते जाइए सेकंड्स, मिनट्स और इवन आवर्स तक, बट ये रुकने वाला नहीं है। सही सुना आपने, ये कई घंटों तक लगातार स्पिन कर सकता है अपने बेस पर। आखिर इसके नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड ऐसे ही थोड़ी ना है। और अगर आपको अब भी यकीन नहीं होता तो इस टॉप के बगल में रखी टेबल क्लॉक पर टाइम देख लीजिए, 3 घंटे के आसपास टाइम का प्रूफ तो आपको इस वीडियो में ही मिल जाएगा। ये काफ़ी रिलैक्सिंग गैजेट है, इसे आप अपनी ऑफिस डेस्क पर या फिर अपनी स्टडी टेबल पर रख सकते हैं। ये देखने में भी काफ़ी सेटिस्फाइंग फीलिंग दे देता है। इवन आप चाहें तो इसे इसके बेस के अलावा अपने हाथ पर भी स्पिन कर सकते हैं और इसे अपने साथ कैरी कर सकते हैं एक की चेन गैजेट की तरह, या फिर नॉर्मली अपने पॉकेट में तो रख ही सकते हैं। तो ओवरऑल गाइस, कई घंटों के स्पिनिंग टाइम के साथ लिम्बो अपने आप में किसी मैजिकल गैजेट से कम नहीं है। हैप्टो गाइस, वर्चुअल रियलिटी यानी कि VR की दुनिया में आप अपने आसपास चीज़ों को देख सकते हैं बिल्कुल रियलिटी के पर्सपेक्टिव में, लेकिन क्या आप उन्हें टच करके फील कर सकते हैं? जवाब होगा नहीं। बट हैप्टो के चलते आप वर्चुअल चीज़ों को देखने के साथ साथ उन्हें टच करके फील भी कर सकते हैं। जैसे वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स का वर्क होता है आपको वर्चुअल दुनिया में ले जाना, चीज़ों को दिखाना, ठीक वैसे ही हैप्टो का काम होता है उन चीज़ों को एक वर्चुअल फिजिकल फॉर्म देना और जब आप उन्हें टच करें तो वो टच आपको फील करवाना। अब गाइस सवाल ये उठता है कि जो चीज़ रियली एग्जिस्ट करती ही नहीं है, भला आप उसे इस गैजेट से टच कैसे कर सकते हैं? तो इसका जवाब है इसमें मौजूद छोटे छोटे और अल्ट्रा सेंसिटिव पुशर्स। तो जब भी आप किसी भी वर्चुअल चीज़ को टच करते हैं तो ये पुशर्स आपकी स्किन को कुछ इस तरह से पुश करते हैं जिससे आपको एक तरह से वो टच 100% रियल लगने लगता है। हैप्टो को सिंपली आपको कनेक्ट कर लेना होगा अपने VR headset से एंड then इसे पहन लेना होगा अपने हाथ पर और फिर आप अपनी वर्चुअल दुनिया में मौजूद हर एक चीज़ को टच कर पाएंगे बिल्कुल ही रियल फीलिंग के साथ। MC2 यानी कि मल्टी कॉन्फ़िगरेशन साइकिल। तो गाइस फ्लैश बाइसिकल की ही तरह ये भी एक अमेजिंग बाइसिकल है, बिल्कुल ही यूनिक और डिफरेंट लुक्स और स्ट्रक्चर के साथ, जहां सारी बाइसिकल्स में आपको दोनों व्हील्स एसेंशियल तौर पर बिल्कुल ही इक्वल साइज के मिल जाते हैं देखने को। इस बाइसिकल में आपको फ्रंट व्हील रियर व्हील के कंपैरिजन में कहीं ज़्यादा बड़ा देखने को मिलेगा। और अब आता है इसका सबसे चौंकाने वाला पार्ट। आप अगर फ्रंट व्हील के बड़े साइज से सेटिस्फाइड नहीं है या फिर खुश नहीं है तो आप इस बाइसिकल के स्ट्रक्चर को ठीक उल्टा कर सकते हैं। यानी जहां पहले फ्रंट व्हील बड़े साइज का था, अब वहीं रियर व्हील हो जाएगा बड़े साइज़ का। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि ये एक मल्टी कॉन्फ़िगरेशन साइकिल है, तो इसके स्ट्रक्चर को आप कन्वर्ट कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग। तो एक तरह से ये फन टू राइड हो ही जाती है। इसके अलावा आपको एक ही तरह के लुक्स के साथ बोर नहीं होना पड़ेगा, यानी इस बाइसिकल में आपको हमेशा एक नयापन मिलेगा और इसके चलते हर किसी की नज़रें होंगी सिर्फ और सिर्फ आप पर। अब देख लेते हैं एक कमाल का काइनेटिक टॉय, यह है बीब्लो। आप ऑफिस के काम के बाद थक गए हो या फिर किसी वजह से आप स्ट्रेस में हो, इस गैजेट के हिप्नोटिक मोशन को देखकर आपका स्ट्रेस तुरंत ही गायब हो जाएगा। इसका बेस स्फेरिकल शेप में बना होता है, वहीं बाकी का ऊपर वाला पार्ट एक पतली सी स्टिक जैसा होता है। और ये गैजेट डिज़ाइन किया गया है किसी भी पर्सन के स्ट्रेस, एंगर या फिर एंग्जाइटी को शांत करके उसके मूड को रिलैक्स करने के लिए। इस तरह के काइनेटिक टॉयज वर्क प्लेस पर काफ़ी देखे जाते हैं और उनका रीज़न भी यही होता है कि थोड़ी थोड़ी देर में काम से ब्रेक लेकर इन gadgets के साथ थोड़ा सा रिलैक्स फील करके माइंड को रिफ्रेश किया जाए। इसके लिए आपको बस इस गैजेट के मोशन के दौरान इसकी टिप को देखना होगा फोकस के साथ, और धीरे धीरे आपका स्ट्रेस लेवल कम होता जाएगा और कुछ ही देर में आप बिल्कुल अच्छे मूड में आ जाएंगे। वूगी गाइस एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ आने वाला वॉइस एक्टिवेटेड रोबोट होता है जो बच्चों के बेहद काम आ सकता है और उनके लिए काम कर देता है एक पर्सनल असिस्टेंट का। वैसे भी पेरेंट्स आजकल पूरे टाइम बच्चों के साथ अवेलेबल नहीं रह पाते जॉब जैसे रीजंस के चलते, तो इस केस में आप वूगी का यूज़ कर सकते हैं। इसकी आवाज़ भी एक बच्चे की तरह होती है। इसमें एक इंटरनेट कनेक्शन रिक्वायर्ड होता है क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं और काफ़ी सवाल भी पूछते हैं। तो अगर वूगी से कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो तुरंत ही अपनी किड्स वाली वॉइस में उसका आंसर दे देता है, बिल्कुल Amazon की एलेक्सा की तरह। इसकी इंटरैक्टिव स्क्रीन पर मौजूद होती हैं इसकी डिजिटल आईज और भी कुछ दूसरे सिंबल्स। ये बच्चों की काफ़ी हेल्प करता है लर्निंग में, उन्हें अच्छी अच्छी बातें बताता है जो कि काफ़ी ऑब्वियस भी है क्योंकि इसे प्रोग्राम ही इसी तरह से किया गया है। इवन ये बच्चों के लिए एक ट्यूटर का भी काम कर सकता है और जैसे एक नॉर्मल ह्यूमन ट्यूटर बच्चों को पढ़ाता है उससे कहीं ज़्यादा प्लेफुल वे में वूगी बच्चों को पढ़ा सकता है। और जाहिर है कोई भी बच्चा एक ह्यूमन ट्यूटर की बजाय इस क्यूट से रोबोट में ही ज़्यादा इंटरेस्टेड होगा और ये बच्चों की एक एक हरकत के साथ उनकी एक एक हैबिट पर भी नज़र रखता है और जो काम उन्हें नहीं करना चाहिए उन्हें करने से भी मना करता है। तो ओवरऑल गाइस किड्स के लिए वूगी एक परफेक्ट ट्यूटर और फ्रेंड साबित हो सकता है। अब देख लेते हैं कैप्टन अमेरिका का तवा यानी कि कैप्टन अमेरिका शील्ड। तो गाइस हमारे फेवरेट सुपर हीरोज बहुत से हैं और अगर आप एक ट्रू सुपर हीरो फैन हैं तो उनसे जुड़ी हुई कोई ना कोई चीज़ या फिर गैजेट तो आपके पास रहता ही है, क्योंकि हम अपने फेवरेट सुपर हीरोज की चीज़ें कलेक्ट करते रहते हैं। तो अगर आपका फेवरेट है कैप्टन अमेरिका तो एक कलेक्टिबल के तौर पर आप ले सकते हैं उनकी ये इनक्रेडिबल शील्ड जो कि लगती है बिल्कुल ही रियल। ये मैसिव शील्ड आती है शाइनी फिनिश के साथ अपने ऑफिशियल कलर्स और लुक्स में। इवन इसमें आपको रियल शील्ड की ही तरह स्ट्रैप्स और मेटल बकल्स भी देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप इसे बिल्कुल कैप्टन की ही तरह होल्ड भी कर पाएंगे। और I know आपको भी ये तुरंत ही पसंद आ गई होगी। तो इसे परचेज करने का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। और अब देख लेते हैं इल्यूजन क्रिएट करने वाला एक और डिवाइस, ये है क्वर्ली। तो मैजिकल टच के साथ आने वाली ये ग्लॉसी बॉल भी अपने रोटेटिंग स्ट्रक्चर के बीच में बनी ही रहती है और इधर उधर नहीं होती। और जो काइनेटिक डिवाइस मैंने आपको पहले दिखाया था उसी की तरह इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं अपनी वर्क डेस्क पर एक रिलैक्सिंग फीलिंग के लिए। तो गाइस, वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे अभी लाइक करके चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशंस को ऑल पर ज़रूर से सेट कर लीजिए। तो अपने घर में रहिए और सेफ रहिए, और मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में कुछ नए gadgets के साथ।